हेलो मेरे प्यारे बच्चो तो आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं आज हम पढ़ने जा रहे हैं सिम सिम ये तो सारे के सारे एनिमल्स वाटर में रहते हैं सब पानी के अंदर रहते हैं तो यहां कुछ वर्ड्स दिये हुएं फल्टे सीधे वर्ड्स तो उनको सीधा सीधा हमें correct करना है तो यह picture देखो और यहाँ पर यह name देखो, दोनों को समझके, पहले यह picture देखो कौन से animal की है और फिर यहाँ पर जो word दिया गया है उसको correct करके यहाँ लिखना है तो आप लोग help करोगे yes तो यह यहाँ old word दिया है, तो इसको हम correct करते यह picture किसकी है यह है सेल की picture तो यहां इस वर्ड को correct करो S-A-L-E है ना बन गया ऐसे ही दूसरा यह किसकी picture है यह तो dolphin की picture है तो इसको हम यहां correct कर लेते हैं D-O-L-P-H-I-N dolphin में गया और यह कौन सी picture है यह कौन सा animal है यह है केकड़ा crab crab तो यहां लिख दो C-R-A-B ठीक है फिर यह कौन सा है यह भी पानी में रहता है sea horse तो इनको correct करके लिखो sea horse ठीक है यह picture किसकी है यह भी पानी में रहती है starfish तो यहां correct करके लिखो starfish ठीक है फिर आ जाते हैं यह यह भी एक animal है जो प्राजी रहता है यह क्या है Octopus इसके बहुत सारे पैर होते हैं Octopus Octopus ठीक है फिर आ जो यह कौन है Turtle Turtle ओके फिर यह कौन है बहुत डेंजर होती है बहुत बड़ी होती है कोन है यह shark शार्क तो सब के वाइब्स करेक्ट करके लिखने हैं आपको ओके नेक्स्ट है यह कौन है यह वेल बहुत बड़ी खा जाती है तो यह वेल यह कौन है प्यारी सी छोटी सी जल्दी लेख के बताओ मुझे फिश वेरी गुड वेरी गुड पिटा तो यहाँ फिश लिख दो तो ऐसे हमने सारे अनिमल्स वाटर अनिमल्स को करेक्ट कर लिया है ठीक है तो आप अपनी बुक में सभी को अच्छे से मेंशन करना कुछ गल